नमस्कार, IVTV देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं स्नेहा गुप्ता। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक बयान दिया है और इस बयान के जरिए कहीं ना कहीं वो लालू प्रसाद यादव की बीते दिनों संयोजक वाली बयान पर खारिज करते हुए नजर आ रहे हैं, उस बयान को काटते हुए नजर आ रहे हैं। क्या कुछ कह रहे हैं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और क्या वो लालू प्रसाद यादव के उस बयान को काटते हुए नजर आ रहे हैं, जानेंगे सीधे हमारे वरिष्ठ सहयोगी आशुतोष मिश्रा जी से। सर, क्या लगता है जिस तरीके से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ये बयान दिया है, कहीं ना कहीं लालू प्रसाद यादव की बातों को खारिज कर रहे हैं वो?
सबसे पहले हम अपने एडिटर से चाहेंगे कि नीतीश कुमार का वो बयान सुना दे दर्शकों को, ताकि चीज़ें स्पष्ट हो जाए, उसके बाद हम लोग इसका विश्लेषण करेंगे।
मुख्यमंत्री जी,
अरे सबसे पहले तो सबसे पहले तो ही बिहार में पटना में किए,
कन्वेनर और ये तमाम चीजों पर हो रहा है कि
हम्म,
और दूसरा हुआ, फिर तीसरा हो रहा है, तो तीसरा हो रहा तो उसमें हम लोग इकतीस को जाएंगे, इसी महीने इकतीस को जाएंगे और एक को मीटिंग है, आप मीटिंग अटेंड करके फिर लौट करके आएंगे।
हम्म, मुख्यमंत्री जी आप
नहीं नहीं, वो देखिए ना, अभी बाहर कुछ कहना ठीक नहीं है,
सामंजस्य के साथ चुनाव लड़ा जा सके।
हम्म,
मीटिंग में होगा तो सब लोगों की राय आएगी तो उसी समय बता, हमने तो बताते रहे हैं, तो हम तो चाहते हैं सब एकजुट हो, तो आगे भी इस काम को तेजी से करने के लिए तो उसमें भी कहेंगे, सब लोग राय करेंगे तो उसमें।
हम्म, हम्म,
तो नीतीश कुमार का बयान दर्शक सुन चुके होंगे, मुझे लगता है कि समझ भी चुके होंगे कि वो क्या कहना चाह रहे हैं। उनकी बातों से इतना तो साफ लगता है कि ऐसी कोई बातें, सबसे पहले तो वो ऐतराज जताते हुए नजर आए कि इस तरह की बातें बाहर नहीं होनी चाहिए। लालू यादव ने जिस तरीके से बाहर में ये बयान दिया था कि एक संयोजक की कोई बातें नहीं चल रही है, बल्कि अलग-अलग जो जोन है, जैसे साउथ जोन हो गया, नॉर्थ जोन हो गया, ईस्ट जोन हो गया, वेस्ट जोन हो गया, इन सब जगहों के लिए अलग-अलग संयोजक बनाने की बातें अंदर खाने चल रही है। हालांकि लालू यादव ने किस आधार पर ये बातें कही थी वो बखूबी जान सकते हैं, वो खुद जानेंगे, लेकिन नीतीश कुमार शायद इससे इत्तेफाक नहीं रखते आ रहे हैं या नीतीश कुमार के नॉलेज में शायद ऐसी बातें नहीं है। हो सकता है कि चूंकि लालू यादव की मुलाकात, लालू यादव बड़े नेता हैं, जो भी इंडिया के I N D A के जो शीर्ष नेता जो भी हैं, राहुल गांधी हो, सोनिया गांधी हो, खड़गे हो, या फिर और भी केजरीवाल और बाकी लोगों से भी, शरद पवार से भी, इनसे अच्छे ताल्लुकात हैं और लगातार मुलाकात बातचीत होती रहती है। तो इस दौरान भी कई बार दिल्ली गए हैं, आए हैं और बैठक में भी शामिल हो चुके हैं। तो क्या डेवलपमेंट हुआ है, क्या बातें हुई है, वो लालू यादव हो सकता है कि ऐसी कोई बातें या राय मशवरा हुआ हो कि इस पर ऐसे ऐसे किया जा सकता है, लेकिन ऐसा कुछ हुआ है फाइनल, ये शायद नीतीश कुमार कह रहे हैं कि ऐसा कुछ भी हुआ नहीं है और जो भी चीज़ें होगी वो जो बैठक होने वाली है तीस, इकतीस और एक सितंबर <coughs> तीनों तारीख कही जा रही है, इकतीस और एक अभी तक की जहाँ तक मेरी जानकारी है, तो उसमें सारी सारे मसौदों पर बात होगी, सारी जो भी लोग सजेशंस देंगे, सलाह देंगे कि ऐसे ऐसा होना चाहिए, उस पर ये होगा। मतलब कि नीतीश कुमार के इस बयान से ये समझा जा सकता है कि शायद जो खारिज किया जा रहा था, लोग ये कह रहे थे कि अब नीतीश कुमार संयोजक नहीं बन पाएंगे चूंकि अलग-अलग कन्वीनर बनाए जाने की बात है जोन वाइज, तो अब ये कहा जा सकता है या समझा जा सकता है कि नीतीश के लिए संभावनाएं अभी धूमिल नहीं हुई है, बल्कि संभावनाएं बरकरार है, बनी हुई है। और आश्चर्य नहीं होना चाहिए कि अगर एक सितंबर की बैठक में या इकतीस अगस्त की जो बैठक होने वाली है उसमें कन्वीनर के रूप में नीतीश कुमार के नाम का ऐलान कर दिया जाता है। हालांकि कन्वीनर के रूप में और भी कई नाम की चर्चा चल रही है। खुद राहुल गांधी भी अब एक्टिव हो गए हैं, सजा पर वो सदन में वापस लौट चुके हैं चूँकि <clears throat> court ने उनको राहत दी है, तो वो खुद इस रेस में है। सोनिया गांधी भी हैं, चेयरपर्सन भी बनाए जाने की बात है, समिति बनाए जाने की बात है, कन्वीनर बनाए जाने की बात है। केजरीवाल हैं, शरद पवार हैं, खुद लालू यादव के नाम की भी चर्चा थी, लेकिन चूंकि लालू यादव अब उम्र हो चुकी है, बीमार चल रहे हैं और उसके अलावा कानूनी पचड़े में भी पड़े हुए हैं, तो लालू यादव को और साइडलाइन भी कर दिया जाता है। तो नीतीश कुमार पर, और नीतीश कुमार के लिए कहा भी जाता है कि लालू यादव पैरवी कर भी रहे हैं। अब अंदर खाने क्या चल रहा है, चूंकि दोनों के बयानों में एक तरीके से कहा जाए तो विरोधाभास नजर आ रहा है। एक तरफ लालू यादव ऐसा कहते हैं कि जोन वाइज संयोजक बनाए जाने की बात है और ऐसा कुछ नहीं कि कोई एक कन्वीनर बनाया जाएगा। ऐसे में तो नीतीश कुमार का खारिज हो जाता है और किसी नॉर्थ जोन के वो संयोजक बनेंगे ऐसा भी नहीं लगता है मुझे, चूंकि वो बड़ी महत्वाकांक्षा पाले हुए हैं, बड़ा ओहदा चाहते हैं। चूंकि वो एनडीए से उन्होंने बैर मोल रखा है, पीएम मोदी से बैर मोल रखा है, बीजेपी को परास्त करने की जिम्मेवारी है और ये इस मुहिम को सफलतापूर्वक अभी तक आगे बढ़ाते हुए जा भी रहे हैं। उन्हीं की कोशिश है, कवायद है कि आज विपक्ष एक मंच पर बैठा है, 26 दल तो साथ आ चुके हैं। मुंबई मुंबई में जो बैठक होने वाली है उसमें कहा भी जा रहा है कि और भी दल इसमें जुड़ सकते हैं और खुद नीतीश कुमार ने भी बोला है कि कई ऐसे दल हैं जो कि अभी अपना पत्ता नहीं खोल रहे हैं, डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं कि कहीं फिर ईडी सीबीआई का दुरुपयोग करके उन पर ना जाल बिछाया जाए, उन, उनको ना परेशान किया जाए। तो ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल नीतीश कुमार के बयान के जो मायने निकल सकते हैं, हम लोगों ने उस पर चर्चा की और इस पर चर्चा तेज भी हो गई है, चूंकि नीतीश कुमार की कई जैसे हिंदुस्तान ने तो यही कहा कि नीतीश कुमार ने लालू यादव की बात को काट दिया है, सब अपने अपने तरीके से हेडलाइन से चला रहे हैं। हमारे समझ से जो लगा हमने दर्शकों के सामने में रखा है। बाकी देखते हैं, चूंकि अब तो बहुत वक्त करीब है कि क्या होता है आने वाले दिनों में, क्या लालू यादव की बातें सही साबित होती है या नीतीश कुमार जो इशारा कर रहे हैं, संकेत दे रहे हैं कि नहीं ऐसी बातें नहीं है और ये सब बाहर नहीं करनी चाहिए, जो बातें होगी वो जब प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी तब सामने रखा जाएगा।
देखिए, राजनीति में कहा जाता है जो बातें कही जाती है वो होती नहीं है और जो बातें होती है वो कही नहीं जाती। कहीं ना कहीं इस इस दोहे को या फिर इस उदाहरण को सही करते हुए नजर आ रहे हैं नीतीश कुमार और लालू यादव, क्योंकि दोनों के बीच की ये जो दरार है, जिस तरीके से हिंदुस्तान अखबार ने भी छापा है कि दोनों एक दूसरे की बातों को काट रहे हैं, यानी कि नीतीश कुमार लालू यादव की बात को काट रहे हैं। क्या ये जो काटने की प्रक्रिया है इसकी वजह से क्या कुछ तस्वीरें निकल के आती है और बैठक जो होगी 31 और 1 को क्या कुछ नज़ारा होगा, ये भी देखने लायक होगा। धन्यवाद।